Hello friend, welcome to my channel आज हम मसरूम, पनीर और गाजर की सबजे बनाएंगे मसरूम और मटर की सब भी तो बहुत लोग बनाते हैं लेकिन आज हम बिल्कुल नए तरीके से बनाएंगे पनीर, मसरूम और गाजर इसके लिए हमने पनीर, मसरूम, गाजर लिया है मसाले के लिए चौप प्याच और चौप हुआ टमाटर सबसे पहले कड़ाई में तेल डालेंगे जब तेल गरम हो जाएगा तब हम यहाँ पे पनीर को फ्राई कर लेंगे वैसे तो हम सब्जी में पनीर को फ्राई नहीं करके डालते लेकिन इस मस्रूम के साथ जब हम पनीर बनाएंगे तो पनीर को हलका सा फ्राई कर लेंगे बहुत ज़्यदा फ्राई नहीं करना है इस तरीके से जब पनीर फ्राई हो जाए तो उसे हम अलग बरतन में निकाल लेते हैं अब साथ के साथ ही हम यहाँ पे मस्रुम और गाजर को भी फ्राइ कर लेंगे दोनों को एक साथ फ्राइ करेंगे बहुत ज़्यादा इसे भी फ्राइ नहीं करना है इस तरीके से हम यहाँ पे फ्राइ करने के बाद उसी प्लेट में हम इसे ट्रांसफर कर लेंगे हमने कराई में बहुत ही सुरी हमने कराई में ज्यादा तेल का यूज नहीं किया था इसलिए हम यहाँ पे तेल नहीं निकालेंगे अगर आपको लग रहा है कि तेल ज्यादा है तो आप इसे थोड़ा सा तेल आप निकाल भी लीजिए अब हम यहीं पर जीरा और तेश पत्ता डालेंगे जब जीरा अच्छे से चटक जाए तब हम यहाँ पर चॉप हुआ प्याज डाल देंगे हमने ग्राइंट नहीं किया है प्याज को देखिए चलाते चलाते जब प्याज अभी और हमें फ्राइ करना है जब इस तरीके से प्याज हो जाए तब हम यहाँ पर चॉप हुआ टमाटर डाल देंगे आप चाहे तो इसे टमाटर का पेश्ट भी डाल सकते हैं अब साथ के साथ ही हम यहाँ पर टमाटर डाल दी तो फिर हम यहाँ पर नमक भी डाल देंगे और साथ के साथ ही हम यहाँ पर सारे मसाले भी एट कर देंगे नमक डालने से जो टमाटर है वह और साफ्ट हो जाएगा अब हम यहाँ पर धनिया पाउडर लाल मिर्श पाउडर हल्दी पाउडर और थोड़ा सा कासमेरी लाल मिर्श कलर के लिए डाला हुआ है और थोड़ी से सबजी मसाला यह सब मसाले को डालने के बाद अच्छे से चलाएंगे और ढपके इसे अच्छे से साफ्ट होने तक फ्राई करेंगे दिखिए मसाला हमारा तेल छोड़ने लगा है और मसाला पक भी गया है अब इसमें सारे सब्जियों को एट कर देंगे हलकी हाथों से चलाएंगे इस तरीके से हम यहाँ पे गरम पानी यूज़ करेंगे जब कोई सब्जी फ्राइ करे बनाते हैं तो वहाँ पे हम गरम पानी हमेशाיר प्राइडिकds करते हैं जिससे की उसका कुटिंग का प्रllooss जो होता है वो कम न हो यहाँ पे हमने गरम पानी डाला है इस तरीके से जब सब्जी फ्राई है ही सब्जी हमारी बहुत ज़्यादा पकानी तो है नहीं इस तरीके से देखिए जब वो बाल आ जाए तो आप चाहे तो आधाई स्पून चिनी भी डाल सकते हैं और यहाँ पे हम हाथों से करस करके कसूरी मेथी डाल दे रहे हैं देखिए हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार है अगर आपको कम पानी चाहिए तो इससे और पाका सकते हैं या फिर पानी कम डाल सकते हैं बस हमारी सब्जी रेडियो हो गई उपर से धनिया से गार्णिशिंग कर देंगे यह सब्जी बहुत ही अच्छी लगती है प्लीस आप एक बाद जरूर बनाईएगा अगर आपको हमारे यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीस लाइक से और सस्क्राइब जरूर करिएगा और कमेंट करके जरूर बताईएगा थेंक यू फॉर वाचिंग बाबाई